नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। राजनीति में एक ऐसे महापुरुष का अवतरण हुआ है जो अपने आप को सबसे बुद्धिमान समझते हैं, सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा समझते हैं, सबसे बड़ा ईमानदार समझते हैं, और वो व्यक्ति ऐसा है जो माफी मांगने में एक्सपर्ट माना जाता है। वो ऐसा व्यक्ति है जो गिरगिट से भी ज्यादा तेजी से रंग बदलता है। कब क्या बोलेगा, कब किसके साथ जाएगा, कब किसका विरोध करेगा, ये किसी को पता नहीं है। इसीलिए राजनीति में जो धूर्तता की पराकाष्ठा होती है, उस पराकाष्ठा को पार करके अब ऐसे मोड़ पर आ गया है कि उसे जेल जाने के लिए अब इंतजाम किया जा रहा है। बात कर रहे हैं Arvind Kejriwal की, जिसने भ्रष्टाचार के बावजूद अब ऐसे शब्दों को गढ़ना शुरू कर दिया है, अब ऐसे अपने आप को सुरक्षित रखने की कोशिश कर रहा है जैसे कि अभी भी लोग मान रहे हैं कि Arvind Kejriwal कट्टर ईमानदार है। और इस बीच Arvind Kejriwal ने उन सारे सीमाओं को लांघ दिया है जो सीमा निर्धारित की जाती है किसी राजनेता के लिए। इसने अपने आप को इस तरह से प्रोजेक्ट करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अपमान किया है। एक बार नहीं बल्कि अपने भाषण में उसने प्रधानमंत्री का बार-बार अपमान किया है और अब इसकी सजा Arvind Kejriwal को मिलेगी, क्योंकि ऐसे ही शब्दों का इस्तेमाल करने का एक्सपर्ट इस बीच राहुल गांधी बन गए थे। और जब राहुल गांधी के ऊपर एक के बाद एक अवमानना का केस चलने लगा, क्रिमिनल डिफेमेशन का केस चला, तो फिर उनकी हेकड़ी निकल गई। अब दो साल की सजा हुई है और उस सजा से बचने के लिए हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाने पहुंच गए हैं। ऐसे राहुल गांधी भी ये बात कर रहे हैं कि वो महात्मा गांधी के कदमों पे चलते हैं, उनके निशानों का इस्तेमाल करते हैं, वो अहिंसा में विश्वास करते हैं और वो किसी को दुखी नहीं देखना चाहते। लेकिन जब सजा भुगतने की बारी आती है तो वो महात्मा गांधी के बदले वो ब्रिटिश परंपराओं का निर्वहन करते हैं और फिर वो कोर्ट कानून का दरवाजा खटखटा खटखटा के अपने आप को जेल से बचाने की कोशिश करते हैं। कुछ इसी तरीके से Arvind Kejriwal ने भी किया। अब तक अवमानना के सारे मामले में Arvind Kejriwal माफी मांग मांग कर थक चुके हैं और कोर्ट भी उन्हें माफी मांगने के बाद छोड़ देता है। लेकिन अब स्थिति अलग हो गई है, क्योंकि एक तरफ Arvind Kejriwal के ऊपर भ्रष्टाचार का मामला चलने वाला है तो दूसरी तरफ इसके ऊपर अब ऐसे अवमानना का केस दर्ज होगा जिसमें माफी की गुंजाइश नहीं होगी, क्योंकि अब तक अरुण जेटली से माफी मांग चुके हैं Arvind Kejriwal. अरुण जेटली के साथ साथ कपिल सिब्बल से मांग चुके हैं, मजीठिया से मांग चुके हैं, और अगर नाम जुड़ाना शुरू करें तो लिस्ट लंबी हो जाएगी। इसलिए अब kejriwal को ने जो कहा है और जो किया है उसके बदले माफी नहीं बल्कि सजा होगी। तो सबसे पहले ये देखें कि Arvind Kejriwal ने किस तरीके से पीएम मोदी का अपमान किया, क्योंकि ये अपमान का तरीका और जो समय है ये दोनों महत्वपूर्ण हैं। जिस समय Arvind Kejriwal की पूरी पार्टी भ्रष्टाचार में घिरी हुई है, इनके नेता जेल के अंदर हैं, इनके सबसे करीबी नेता Manish Sisodia जेल के हवालात में हैं और Satyendar Jain भी जेल के अंदर हैं। लेकिन सिसोदिया और पीएम मोदी दोनों के लिए एक मंच से Arvind Kejriwal ने जो कहा वो अपमान से भी बड़ा है, क्योंकि एक तरफ भ्रष्टाचार में फंसे Arvind Kejriwal ने सिसोदिया के लिए क्रांतिकारी जैसे भगत सिंह के शागिर्द जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया और ये कहा कि एजुकेशन मिनिस्टर होकर सिसोदिया ने दिल्ली के शिक्षा में क्रांति ला दी थी, इसलिए मोदी की सरकार उनके पीछे पड़ी हुई है और बिना भ्रष्टाचार किए ही सिसोदिया जेल के अंदर है। सीबीआई और ईडी का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन जब शिक्षा की बात आई और Manish Sisodia के शिक्षा मंत्री बनने की बात आई तो Arvind Kejriwal ने बार-बार पीएम मोदी का अपमान किया। उसने तीन बार ऐसे ऐसे मामलों का जिक्र करके पीएम मोदी के शिक्षा के ऊपर सवाल उठाया। उन्हें ऐसा लगभग परसेप्शन क्रिएट हुआ कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बेवकूफ कहना चाहता है, अशिक्षित कहना चाहता है। ये सबसे पहले मामला उसने जीएसटी का उठाया और बताया कि जीएसटी को लोग नहीं समझ पाते हैं, लेकिन क्या अगर एक शिक्षित प्रधानमंत्री देश का होता तो वो जीएसटी के नियमों कानूनों को ऐसे नहीं बनाता जो सबके लिए अवेलेबल हो, बेहतर तरीके से जीएसटी लागू नहीं किया जाता। मतलब साफ है कि वो कहना चाह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अशिक्षित हैं, उनको किसी बात की जानकारी नहीं है, ना वो कानून जानते हैं, ना राजनीति जानते हैं, ना पढ़े लिखे हैं, ना लोगों की भावनाओं को समझते हैं, इसलिए ये प्रधानमंत्री शिक्षित नहीं है। दूसरी बात, उसने जो सवाल उठाया वो कृषि कानूनों को लेकर था कि अगर प्रधानमंत्री शिक्षित होते तो वो समझ जाते कि जो कृषि कानून लागू किया गया है वो किसानों के खिलाफ है, और किसानों के खिलाफ अगर समझ जाते तो इसका मतलब था कि उन्हें ये तीनों के तीनों कृषि कानून लागू करने के बाद फिर वापस नहीं लेना पड़ता। सबसे बड़ी बात है कि कृषि कानूनों के ऊपर जब Arvind Kejriwal बोल रहे थे तो उस समय उन्हें न्यू एक्साइज पॉलिसी का याद नहीं आया, क्योंकि Arvind Kejriwal इतने बेशर्म इंसान हैं कि एक तरफ ये बोल रहे हैं कि अगर कृषि कानून शिक्षित प्रधानमंत्री ने बनाया होता, लागू किया होता, तो उन्हें समझ में आ जाता पहले ही कि वो किसानों के खिलाफ है, इसलिए उन्हें फिर से लागू करने के बाद वापस लेने की जरूरत नहीं पड़ती। तो क्या Arvind Kejriwal अपने ऊपर नहीं देखते? New excise policy Arvind Kejriwal और Manish Sisodia जैसे शिक्षित आदमियों ने बनाया। इसके लिए साउथ कार्टेल का इस्तेमाल किया गया, जो बड़े-बड़े दारूबाज और दारू के बिजनेस, शराब के बिजनेस करने वाले माफियाओं को, जो कि विदेशों में पढ़े हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियों के सीईओ हैं और एमबीए जैसे डिग्री लिए हुए हैं, उन लोगों के साथ मिलकर बनाया। और Arvind Kejriwal की जब न्यू एक्साइज पॉलिसी लागू हुई तो ऐसे लगा कि रेवेन्यू के मामले में क्रांति आ जाएगी, लेकिन कुछ समय में ही पता चलने लगा कि ये तो जो सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग थे ये सबसे भ्रष्ट हैं। ये दिल्ली सरकार के रेवेन्यू के लिए नहीं बल्कि अपनी पार्टी के रेवेन्यू, अपनी रेवेन्यू के लिए ये ड्राफ्ट बन तैयार कर रहे हैं। ये ड्राफ्ट बनता था दिल्ली में और भेजा जाता था बेंगलुरु में, भेजा जाता था हैदराबाद में, जहां वहां के शराब माफिया बैठकर ये देखते थे कि इस मामले में अगर थोड़ा सा फेरबदल कर दिया जाए तो इनका मुनाफा कितना बढ़ सकता है। और यही हुआ भी, 8-9 महीने तक न्यू एक्साइज पॉलिसी चलती रही। जब सीबीआई ने इंक्वायरी शुरू किया, जांच शुरू की, तो उसके बाद ये पता चला कि ये तो ये पूरा का पूरा एक्साइज पॉलिसी आम आदमी पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए, शराब माफियाओं को फायदा पहुंचाने के लिए और आम आदमी पार्टी के कुछ नेताओं को जेब भरने के लिए बनाया गया है। इसलिए इसमें 3000 करोड़ का दिल्ली सरकार के रेवेन्यू का नुकसान हुआ। और आज जो Manish Sisodia के जेल जाने के बाद नए फिनांस मिनिस्टर बने हैं कैलाश गहलोत, ये बोल रहे हैं कि यही एक्साइज पॉलिसी तो पंजाब में भी लागू किया गया, लेकिन वहां पर रेवेन्यू प्रॉफिट हुआ, जबकि दिल्ली में 3000 करोड़ का रेवेन्यू लॉस हुआ। यानी इन लोगों ने जो 9,500 करोड़ रुपए का टारगेट रखा था वो टारगेट घटता चला गया। और जो पिछले सरकार में, पिछले एक्साइज पॉलिसी में जो 6000 करोड़ रुपए का रेवेन्यू मिला था, उससे भी घटकर ये रेवेन्यू 3000 करोड़ रुपए का हो गया। यानी इन लोगों ने, जो सबसे शिक्षित पढ़े लिखे लोग हैं, करप्शन में मास्टर की डिग्री लिए हुए हैं, इन लोगों ने एक पॉलिसी बनाई और उस पॉलिसी में भ्रष्टाचार भी हुआ, करप्शन भी हुआ और उसमें सरकार का रेवेन्यू का लॉस भी हुआ, जिसके लिए भी Kejriwal के ऊपर सवाल उठेगा और सीबीआई और ईडी के साथ साथ एलजी का भी एक्शन होगा कि ये 3000 करोड़ रुपए तुम्हारी इस पॉलिसी से जो दिल्ली सरकार को नुकसान हुआ है उसकी भरपाई क्या आम आदमी पार्टी करेगी या Arvind Kejriwal और Manish Sisodia करेगा या वो शराब माफिया करेंगे जो दिल्ली को लूटकर दक्षिण भारत में अपने कंपनियों में निवेश करते रहे, नए फ्लैट, दुकान, मकान खरीदते रहे और हवाला का कारोबार करते रहे। वही Arvind Kejriwal ये कह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर शिक्षित होते तो वो ऐसे ही कृषि कानून बनाते जो किसानों के समर्थन में हो, और इसलिए ये किसानों के समर्थन में नहीं था तो उन्हें वापस लेना पड़ा, जबकि इनके न्यू एक्साइज पॉलिसी को भी 8-9 महीने के बाद ही वापस लेना पड़ा था। अब बात करते हैं अगली बात जो उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ बोला और ऐसी बात बोली है जिसके लिए Arvind Kejriwal को माफ नहीं किया जा सकता है, क्योंकि उन्होंने उनकी मानसिकता के ऊपर सवाल उठाया। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बीमार बता दिया है। उन्होंने इसके लिए भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की बात का इस्तेमाल किया, यानी जो Kejriwal स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स है वही Kejriwal ने यहां भी इस्तेमाल किया और बोला कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता उनसे कहते हैं, वो भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता Arvind Kejriwal से मिलकर कहते हैं और क्या कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18 घंटा काम करते हैं और केवल 3 घंटा सोते हैं, इसलिए उनके अंदर एक दैवीय शक्ति है। ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता कहने के लिए Arvind Kejriwal के पास जाते हैं और Arvind Kejriwal इसके बाद क्या कहता है कि अगर ऐसी स्थिति है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में कोई दैवीय शक्ति नहीं है, बल्कि उनको स्लीपिंग डिसऑर्डर है, यानी कि वो न सोने की बीमारी से ग्रस्त हैं। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बीमार भी Arvind Kejriwal ने बता दिया। ये सारी स्थितियां क्यों हुई है? क्यों ये सारे के सारे भ्रष्टाचारी जिसका सरदार बनने की कोशिश अभी Arvind Kejriwal कर रहा है, वो सारे के सारे लोग पीएम मोदी से घबराए हुए हैं। ये सारे के सारे लोग अब सुप्रीम कोर्ट का सहारा ले रहे हैं कि सीबीआई और ईडी का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। चौदह चौदह पार्टियां मिलके सुप्रीम कोर्ट में जा रही है कि अब हमें सीबीआई और ईडी के कहर से बचाओ, क्योंकि करप्शन तो हमने किया है, लेकिन वो करप्शन, वो भ्रष्टाचार अभी तक हमारा छुपा हुआ था। और पीएम मोदी ने जो सीबीआई और ईडी को आदेश दिया है, और वो भी सख्त आदेश दिया है कि पॉलिटिकल पार्टी कोई भी हो, राजनीतिक दल की बात नहीं है, सरकार में हो या फिर सरकार से बाहर हो, पक्ष का हो या विपक्ष का हो, अगर कोई भी भ्रष्टाचार के मामले में पाया गया तो उसको जेल के अंदर भेजो, चाहे वो कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी का विधायक हो या पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी का पूर्व कोयला मंत्री हो, सबको यहां से जेल के अंदर भेजो। और इसी में अपोजिशन पार्टियां भी आती है, क्योंकि सबसे ज्यादा दिनों तक सरकार में रहने वाली कांग्रेस हो या इनके सहयोगी पार्टियां हो, सबसे ज्यादा करप्शन इन लोगों ने किया है, तो केसेस भी इन्हीं लोगों के ऊपर दर्ज होंगे। और जब Arvind Kejriwal की पार्टी सरकार बनाई थी दिल्ली में, उसके बाद से अभी तक 10 से 11 घोटाले हो चुके हैं। शराब घोटाला तो एक ऐसा घोटाला है जिसमें सिसोदिया जेल में गया और जैन जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर भी था वो उसके ऊपर भी मनी लॉन्ड्रिंग का मामला चल रहा है, वो भी जेल के अंदर है। लेकिन अब बारी kejriwal की है, क्योंकि टैंकर घोटाले की भी फाइल खुलने वाली है, जासूसी कांड की भी फाइल खुल गई है, उसकी भी सीबीआई जांच हो रही है। और उसके अलावा शिक्षा घोटाला, जो शिक्षा क्रांति की बात कर रहे हैं Arvind Kejriwal, उसमें भी 2000 करोड़ के घोटाले की जांच एसीबी कर रही है, विजिलेंस डिपार्टमेंट भी उसमें है। और ट्रांसपोर्ट मामले में ट्रांसपोर्ट घोटाला भी सामने आया है, जिसमें दलालों के माध्यम से लाइसेंस दिए जाते हैं, साथ-साथ बसों के खरीद में भी हजारों करोड़ का घोटाला हुआ है। घोटालों की लिस्ट लंबी है, 9 साल में 10 से 15 बड़े-बड़े घोटाला Arvind Kejriwal ने किया है और सबकी फाइल सामने है। इसलिए सारे घोटालेबाजों और भ्रष्टाचारी नेताओं जिसके खिलाफ अभियान चला चलाकर Arvind Kejriwal ने राजनीति में अपने पैर जमाए हैं, उन्हीं लोगों को इकट्ठा करके अब कांग्रेस, टीएमसी, लालू यादव की आरजेडी, इन सारे को इकट्ठा करके अब उसके सरदार बनने की तैयारी कर रहा है, क्योंकि भ्रष्टाचार में बड़ी एकता होती है और इसी एकता का प्रमाण है कि ये सारे की सारी पार्टियां अब जाकर सुप्रीम कोर्ट से गुहार लगा रही है कि हमें माफ कर दीजिए, आप एक ऐसा नियम बना दीजिए, आदेश सरकार को दीजिए कि हम भ्रष्टाचार भी करें तो हमें माफ कर दिया जाए, सीबीआई और ईडी हमारे ऊपर एक्शन न ले। लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। अब ये लोग जितना भी छटपटा लें, पीएम मोदी का जितना भी अपमान कर लें, नंबर इनका भी आने वाला है। और kejriwal तो उसमें नंबर 1 लिस्ट पर है, क्योंकि सिसोदिया और जैन के बाद आम आदमी पार्टी में इसी का नंबर है जो तिहाड़ जाएगा। और इसकी जानकारी भी है, फाइल भी खुल रही है, बस इंतजार है एक समय का जिसमें सारे के सारे सबूत इसके पास जो इकट्ठे किए जा रहे हैं, इसके खिलाफ जो हैं वो सारे के सारे सबूत इकट्ठे हो जाएं और फिर Arvind Kejriwal के ऊपर ऐसा चार्ज लगेगा कि तिहाड़ से बाहर नहीं आ पाएगा, जैसे Manish Sisodia के साथ हुआ है, जैसे कि Satyendar Jain के साथ हुआ है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।